चंदनकारी प्रखण के नवडीहा पंचायट में सीयो रामा रविदास की मौझूदगी में निर्वाचित पंचायट प्रतिनीधी का सपत ग्रहन कारिक्रम संपन हुआ इसमें निर्वाचित मुख्या अपसाना बानो समेट बाराबार से दस्यों को सपत दिलाए गई इसके बाद उपमुख्या के चुनाओं की प्रकरिया प्रारंब हुई उपमुख्या पद का चुनाओं सांतिकुन तरीके से संपन कराया गया चुनाओं मैदान में दो प्रत्यासी जरीना, बीवी और मुरुत तुजा काजी थे मत पत्र के द्वारा मद्दान संपन खराय गया मद्दान में खुल बारावार सदस्यों ने हिस्सा लिया जिसमें पांच वोड जरीना बीवी को मिले जबकि तीन वोड मुरुत्वय जा काजी को मिले जबकि चार वोड रिजेक्ट हो गया इस तरह दो मतों के अंतर से जरीना बीवी बीजय घोसी कुई सियों ने उप मुख्या को निर्वाचिन प्रमान पत्र सौपे साथ ही सपद दिला चुनाव संपन होने के बाद नौ निर्वाचित उपमुख्या को मुख्या अपसाना बानो और उनके समर्थकों ने माला पहना का जूट की सुपका मैं दी इस मौके पर निर्वाचित मुख्या ने कहा कि आज सपत ग्रहन के साथ ही मेरा पंचायत के जिम्मेदारी बढ़ गई है और चुनाव से पहले किये गए हर वादे को पूरा करेंगे सरपर्थम पंचायत में सिक्षा पर विसेज ध्यान देंगे इसके बाद पानी तथा सोचालियों पर कार किया जाएगा इस मौके परवार सदस्य जाके रंसारे अब्दुलंसारे करीमन बीवी हतेमा बीवी गानू देवी पंचायत समीती देव स्री देवी इसके अलावा राजा कयूम मुस्ताथ कलाम समीम आजाद अशर्द गाजी आली रेजा समिच सेक्रो ग्रामिन मौजुद थे सबसे पहले आपके पंचायत में क्या चीज की कमी है और कीजेगा काम सबसे पहले मेरे पंचायत में स्कूल और सिख्छा की कमी है इसके मैं पूरी कोसिज करूंगी कि मैं अपने सिख्छा को पुरी उपर तक लेगा इसके अलावा पंचायत में क्या क्या कमी है जो अब दूर कीजेगा मैं देखूंगी कि क्या किस चीज की कमी है सञ्वकों की अपर निरिफे बुरे लोगों के लिए जो विद्दा पैंसन हो रहे हैं उसके मैं देखूंगी और जिसके लिए साचाले के बहुत घरों मैंसे है कि साचाले नहीं जिसे बहार जाना पढ़ता है उसके लिए मैं चाहित के जनता को क्या बोलने चाहते हैं तन्यवाद और मुख्या के साथ मिलके काम कीजिएगा